दिल्ली के कथित शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में गिरफतार आम आदमी पार्टी के मुख्यव और दिल्ली के मुख्यमंतुरी अरविंद केजडिवाल को अब 15 अपरेल तक नियाएक हिरासत में भेज दिया गया है सौंबार को राउज एवेन्यू कोर्ट में विशेश उन्याधिश कावेरी पावेजा के सामने केजडिवाल को पेश किया गया जिसमें कोर्ट ने रिमांड अबदी को 15 अपरेल तक आगे बढ़ा दिया अब सीम केजडिवाल 15 अपरेल तक तिहाड जेल में ही रहेंगे जेल मैनूल के अनुसार सबसे पहले अरविंद केजडिवाल का मेडिकल किया जुआएगा फिर केजडिवाल को जेल में अलग सेल में रखा जाएगा केजडिवाल को तिहाड में जेल नमबर 2 में रखा जुआएगा वो जेल में अकेले रहेंगे आपसांसर संज्ञे सिंग को कुछ दिन पहले जेल नंबर 5 में shift किया गया है केजडिवाल के जितने करीबी हैं सारे इसी जेल में बंध है जिन में मानेश्टी सोदिया जेल नंबर 1, संजे सिंग जेल नंबर 5, सत्यंदर जुएन जेल नंबर 7, केकविता जेल नंबर 6 और विज़ो नायर जेल नंबर 4 में हैं वहीं बात अगर केजडिवाल के जेल रूटीन की करें तो जेल में सुभा सूरज निकलते ही कैदियों की सेल और बैरक को खोल दिया जवाता है इसके बात केजडिवाल को सुभा साड़े दस बजे खाने में दाल, सबजी और पांच रोटी या फिर चाबल दिये जवाएंगे दोपहर साड़े तीन बजे एक बार फिर चाय और दो बिस्किट दिये जवाएंगे शाम चार बजे वह लोगों वकीलों से मिल सकेंगे शाम साड़े पांच बजे खाने में उन्हीं दाल, सबजी, पांच रोटी या चाबल दिये जवाएंगे इसके बाद शाम छे से साथ बजे उन्हें अपने सेल में जवाना होगा सुभा पांच बजे से रात ग्यारा बजे तक वे टीवी में 18-20 चैनल देख सकते हैं जिन में स्पोर्ट्स, न्यूज और मनुरेंजिन के चैनल शामिल है इसके अलाबा अगर उन्हीं जेल में कोई च्वारिदिक दिक्कत होती है तो हर समय वहां डॉक्टर उपलब्द रहते हैं केजडिवाल हफते में दो बार अपने घर के लोगों से मुलाकात कर सकते हैं मुलाकात उन्हीं से होती है जिनके नाम पहले से लिखे होते हैं केजडिवाल के वकील ने उनकी बीमारी को देखते हुए स्पैशल डाइट का अनुरोध किया था खबरों से जुड़े ताजा अपडेट के लिए वन इंडिया हिंदी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें झालें